prime 18news पर ताज़ा तरीन खबरें देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, साथ ही बेल आइकन भी दबाना ना भूलें।
तहसील क्षेत्र अंतर्गत आने वाले ग्रामों में मुख्यमंत्री आवास के अंतर्गत वितरित किए जा रहे पट्टों को लेकर लगातार विवाद की स्थिति बनी हुई है। बीते दिनों जहां ग्राम मुर्राहाबंध के ग्रामीणों द्वारा तहसील कार्यालय आकर विरोध प्रदर्शन किया गया था, वहीं बीते शुक्रवार को ग्राम पंचायत बन्ने बुजुर्ग के ग्रामीणों ने सरपंच प्रतिनिधि के साथ तहसील कार्यालय आकर विरोध प्रदर्शन करते हुए तहसीलदार डॉक्टर अवंतिका तिवारी को एक शिकायती आवेदन पत्र सौंपा है। सरपंच प्रतिनिधि अंकित गुप्ता ने तहसीलदार डॉक्टर अवंतिका तिवारी को बताया कि गांव में पदस्थ हल्का पटवारी सुनील कुमार अहीरवार के द्वारा गलत प्रस्ताव बनाकर कार्यवाही किए जाने से ग्राम पंचायत में लगातार विवाद की स्थिति बनी हुई है। उन्होंने बताया कि हल्का पटवारी सुनील अहीरवार के द्वारा ग्राम पंचायत में गलत जानकारी दी गई और कहा कि खसरा नंबर चौदह आठ गांव के अंदर है, जिससे खसरा नंबर के पट्टे के संबंध में प्रस्ताव की आवश्यकता है। ग्राम पंचायत के द्वारा पटवारी के कहने पर प्रस्ताव क्रमांक आठ दिनांक तीन अक्टूबर 2022 को हल्का पटवारी सुनील अहीरवार को दिया गया, जबकि युक्त स्थल ग्राम से लगभग दो किलोमीटर की दूरी पर स्थित है, जहां न तो पेयजल व्यवस्था उपलब्ध है और न ही विद्युत व्यवस्था। उन्होंने बताया कि गलत स्थल का चयन होने से ग्रामवासियों को कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ना सकता कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। वहीं युक्त पूरे मामले पर सरपंच प्रतिनिधि अंकित गुप्ता के द्वारा कार्यवाही हेतु आवेदन पत्र सौंपते हुए शिकायत का निराकरण किए जाने की मांग तहसीलदार डॉक्टर अवंतिका तिवारी से की गई। ग्रामीणों का कहना है कि युक्त पूरे मामले में लापरवाही करने पर हल्का पटवारी सुनील कुमार अहीरवार को मौके से हटाकर नरेंद्र कुमार पटेल को हल्का चार्ज दिया जाए। इस दौरान सरपंच प्रतिनिधि के अलावा अन्य ग्रामीण जन मौके पर उपस्थित रहे। पलेरा से राजेंद्र कुमार विश्वकर्मा, जिला bureau chief, prime news 18 TV channel.
हमारा अंकित गुप्ता नाम है। हम ग्राम पंचायत बन्ने बुजुर्ग के सरपंच प्रतिनिधि हैं।
क्या मामला है?
हमारे गांव में जो मुख्यमंत्री भू आवास के पट्टे दिए गए हैं, जे जो पट्टे दिए गए हैं वो जो गांव के पास देना चाहिए ये पट्टे। ये गांव के बाहर दो किलोमीटर दूर जहाँ ना पानी की व्यवस्था ना लाइट की व्यवस्था नहीं है, वहाँ दिए गए हैं। और ग्राम सभा में चौदह बटा आठ का प्रस्ताव लिया गया और चौदह बटे सात में दिए गए हैं पट्टे। जो ग्राम सभा के पास तिरानवे नंबर है और ग्राम पंचायत में तिरानवे नंबर, दो सौ अड़तालीस नंबर खाली भी है गाँव के पास, वहाँ पट्टे दिए जाना चाहिए। हमारे सब लोगों से ग्रामवासी, समस्त ग्रामवासी इनके भी पट्टे में नाम है, इन लोगों को यही है कि गाँव के पास देना चाहिए, दिए जाएँ पट्टे। और जो हल्का पटवारी का ट्रांसफर हुआ है उन्हें जल्दी से जल्दी रिज्यूम किया जाए और दूसरा जो हल्का पटवारी आया है उसको वहाँ पदस्थापना की जाए।